हलो नमस्कार दोस्तो आपका आरजी ब्रेजवासी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम देख सकते हैं आई हैं वर्ट सेंचुरी में जो है बिग वन में जो पूरे डिस्टिक में आती है महराष्ट में और हम आपको पूरा बताने वाले हैं कि हमारा कितना खर्चाया है बोटिंग का क्या टाइमिंग है कैसे जाएं तो आप प्लीज वीडियो में अंड तक बने रहे हैं दोस्तो तो दोस्तो मैं आपको बताना चाहूं बोटिंग करने का जो चार्ज है दोस्तो तो वो भी मैं आपको उताने वाला हूँ, सबसे पहले हम बताते हैं, Big One World Century जाने के लिए आपको जाना होगा 12 मती से Big One के लिए, जो करीब 12 मती से 20 किलो मीटर है, Big One से करीब 7 किलो मीटर आपको जाना पड़ेगा, और वहां पर ये सारी चडिया जो दिखाई दे रही हैं, ये आपको देखने को मिलेंगी, बोटिंग की बहुत अच्छी सुगदा है, और पानी का वहाँ, पानी एकदम सांत है, डेम जैसा पूरा एरिया है, दोस्तो मैं आपको सला देना चाहूँगा, ये आप यहाँ पर जाना चाहते हैं, तो आपको 9 मर दिसमर महीने में जाना चाह लिए, जो बहुत अच्छा सीजन होगा, फिलाल थोड़ा घूप है, तो साम के टाइम, और यहाँ पर संद्राइज और संसैट के टाइम, मतलब सुबह और साम को नजार बहुत खूब सूरत लगता है, बहुत सारी चिडिया हैं, और बहुत बहुत दूर से लोग घुमने क लिए आते हैं, तो आप जा सकते हैं गुमने के लिए, बहुत अच्छा आपको वहाँ पर लगेगा गुमने के लिए, लेकिन वहाँ पर सेफटी जैकेट रहती हैं, जो हमने नहीं पैन पाए थे, तो आप सेफटी जैकेट पैन के ही नाब में बैठ हैं, और मात की जाए, तो दोस्तों वहाँ पर जो चार्ज रहता है, मैं आपको बता चुका हूँ जैसे ही, कि आपको हजार रुपे बोट का चार्ज देना पड़ेगा, यदि आप खुद रिजर अप कर रहे हो, अपने लिए, यदि आप सेरिंग में जाते हो, जैसे दो चल लोग और आए हैं, तो आप दो लोग और उसमें जाते हैं, तो फिर भी पर परसंट 300 रुपे से कम नहीं पड़े हैं, और एक बोट में मैं आपको अतना चाहूँ, कैप सिटी, 6 लोगों की रहती है, यदि आप 10 या बारे लोग जा रहे हैं, तो आपको दो बोट लेनी पड़ेंगी, ये सारी चीडिया दिखाई देंगी, और संसेट के बाद जब आप वापिस आओगे, तो जो नजारा है भहुत खूसरत दिखाई देता है, बहुत साइड चीडिया आपको दिखाई देंगी, यदि मेरा आपको वीडियो अच्छा लगाओ, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पूरा वीडियो आपको दूसरे वीडियो में मिलेगा, जय हैं जय वारत